तो फीचर रिक्विस्स समझ लो क्योंकि काफी सारे एक्स्चेंजिस में I think only on Binance हमने देखा है कि डेली profit and loss जैसे हम जरोदा पर देखते हैं तो profit and loss important average buying price पर currency हमें नहीं देखने को मिलता है तो are you guys planning on that feature हां कर रहे है थोड़ा complicated होता है crypto में here deposit withdraw भी होता है तो crypto deposit हो गया crypto withdraw हो गया तो फिर वो complicated है वो वाला profit and loss करना versus से जरूदा रही सारा चीज उसी इसमें होता है तो आपको वो data मिल जाता है यहां पर आप कहीं Binance से deposit कर सकता है कहीं वजीरेक से deposit कर सकता है कहीं से कुछ deposit होगा या withdraw होगा तो वो calculate करना difficult है अगर आप solely एक exchange पर trade कर रहा हो then it's fairly easy यार आपने इस पर buy किया यह होगा but crypto में वो deposit withdraw वाला चीज होता है जिसके कारण थोड़ा complication ही बढ़ जाता है फिर margin trading होता है बहुत सरी जीज़ोंगे so we are trying to create a solution there थोड़ा complicated a bit है but we'll kind of figure it out so we can like add a feature like अगर आपने BTC कर रहा है तो आप उसको click करो तो वहाँ पर आपको दिखा देगा कि यहाँ पर BNS से average इतना है वो वाला आपने आ से लिया है तो I think a second page can help in this they can also add कि यारगे क्योंकि 90% users बाहर के exchanges से नहीं करते हैं deposit I guess because मैंने जितनों से बात करी है सब एक ही exchange पे रहते हैं unless बहुत ही extreme problems उन्हें फेस करने ही वड़ती है तो this was a short clipping from my interview with God of Dhaka जहाँ पे हमने cryptocurrency in India के जो अंदर industry वाले लोग हैं उनकी काफी बाते हमने discuss करी आप एक अच्छा insight ले सकते हो कि कैसे ही पूरी industry चलती है क्रिप्टो बैन का क्या हाल है आप पूर इंट्वी मिल जाएगा हमेरे चैनल पे या फिल लिंग इन फर्स कमेंट तो आप चाहे तो पूरा देख सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग यू लिए लिए कुनिटिंट शब्सक्राइब अच्छ पिल्एटो यू झाप टाइब लिए लिए